अम्रोहा से बड़ी खबर लाखों की डकैती का मामला गन पॉइंट पर 38 लाख की डकैती को अंजाम दिया गया है तो नकाप पोश्बद माशों ने घर में डाली डकैती धाना आदम पुश्चेत्र करोली गाउं का ये पूरा मामला तो ये बड़ी खबर आपको अंदेरे जा घर को निशाना बनाते हुए 38 लाख रुपए की डकैती संबादा अशीश शर्मा हमारे साथ फोन लाइन पर ज़द जानकारे के साथ जुड़ चुके हैं आजश्यश लाखों की डकैती का मामला सामने जहां पर 38 लाख रुपए की डकैती की गई है बदमाशों की तरफ से माहिलाओ कहतिया, चोरी टकहतिया, लूट, ऐसे आए दिन बार दातें सामने आ रहे हैं इसलिकर आज बिती रात ने एक हत्यावाद मुझमासों ने एक परिवाद को बन्दा बना लिया परिवाद को अभी तक कुछ पता चल पाया है अशीश जब इस मामले मामले अमरो एस्पी से बात जाना तो माम अमरो एस्पी ने बेपिन टारा है उन्होंने सापता पना कर दिया परिवार उनके तरह से क्या कुछ का जा रहा है पुलिस की कारवाई से क्या वो सम्तुष नजर आ रहे हैं इस थाना आजम पर के रहने वाले जो करोली गाओं के राइंदर सिंगा दूद के प्यापारी है और इन्होंने टैजिक देदी है पिलास पुलिस अभी मामले को जकैती का ये पूरा मामला अमरोहा का है लेकिन जाहिर तोर पर सवाल यही खड़ा हो जाता है कि कहीं न कहीं इस तरह के जकैती को इतनी आसानी से अंजाम देकर बदमाश फरार हो जाते हैं इसकी वज़ा पुलिस का डुर्मूल रवाया है